अब यहां उपस्थित बाकी बचे दो महानुभाओं से भी आपका परीचे कराया जाए इनसे मिलिए महाराज ये है चरण रुकिये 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 आपसे आठ मुर्ख ढूण कर लाने के लिए का गया था है ये तो पांच हैं बाकी के तीन काहा है हवारे सलाकार महाद्य का गनित कुछ ठीक नहीं है या फिर बाकी के तीन मुर्ख ढूणने में पूरी तरह विपल रहे हैं आप कहीं ऐसा तो नहीं था कि आपके सामने कुछ और मुर्ख थे, समझ रहे ना, कुछ और थे परंद्वा आपने छोड़ दिया, तेवल इसलिए, कि आपके संसकार आपको इस बात ज्या ज्याना दे रहे हुए ज्यूँ, आपका कर्तव्य कहीं आपके संसकारों की बली तो नहीं चड़ गया, सलाकार महद्य नहीं आचारे, बिलकुल नहीं, ऐसा नहीं हुआ है, मैंने महराज के आदेश का पूरी तरह शत्प्रतिशत पालन किया है, पूरे आठ मूर्ख ढूंडे हैं मैंने तो बाकी के तीन कहा हैं, बोलिये, धहरे अचारे धहरे, उनसे भी अभी यहीं कुछ समय महीं आपकी भेट कराऊंगा, बस मुझे कुछ समय दे दीजे, तब तक बाकी बचे इन दो महानुभाओं से परीचे पूर्ण कर लें पंडित रामकृष्णा, आप आगे बढ़िए और शिग्रेस विशेगा समापन कीजिए जी महाराज, तो ये है हमारे चौथे उमीदवार, चरंदास इन्होंने तो अपनी सूजबूच से बुद्धी मानी के सारे मापदंड ही बदल कर रख दिये महाराज क्या हुआ भाई, ऐसे सिर के बल क्यों खड़े हुए? आज प्रातकाल सर में बहुत दर्द था, वैटची के पास गया, तो उन्होंने दर्द निवारन आउशदी देते हुए कहा, आउशदी लेने के पश्चार आउशदी असर करने में थोड़ा समय लेगी फिर क्या था, मैंने भी अपनी बुद्धी लगाई और यहां आकर सिर्शासन कर लिया, ताकि दवाई शरीर में जाने के बजाए, सीधे मेरे सिर में चली जाए, और मेरा सिर्दर सीग रही ठीक हो जाए, कियाना पुद्धी मानी वाला काम हाँ, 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 और अब यह है हमारे पाचवे उम्मीदवार, प्रकाशम, इन्होंने तो अपने बुद्धी दृष्टी कौन से इश्वर तक को ठग लिया महराज, उन्हें भी मूर्क बना डाला, इनके बारे में मैं नहीं, ये स्वयम आपको बताएंगे, बताए किस तरह से आपने इश्वर की आखो में धूल जोगी, बताएए, अरे, जी जखिये मतमित्र, बताएए सबको अपने चातूरे के बारे में, यहां भी तो सबको पता चलना चाहिए कि आपने ऐसा किया क्या, कि इश्वर भी आपके जहांसे में आ गया, बताएए, बताएए महराज, मेरा नाम प्रकाशम नहीं है, जूट बला था मैंने आपसे, हम जानते हैं महराज, यह में राजपरम की गोष्थी में विला था, और इसने अपना नाम अट्टाचारे बताया था, वो भी मैंने जूट बला था, आपको बहुत मानता हूँ, इसलिए मैंने अपना प्रकाशमे की बताया था, इसलिए मने आपना जूट बलाझ है, यह मोई राज महराज, हम जानता हैं इनका वास्थविक नाम इनका वास्थविक नाम सूरी राव है, वो भी मैंने जुट बोला था , मेंनाम सूरिय राव नहीं अर यह था, नाम है तुमारा, वो ही तो, अर लिखते हैं, वो भी हर किसी के नाम के साथ, फिर क्या था, मैंने चलाई अपने बुद्धी, और ये दे कर लिया कि आज के बाद मैं किसी को अपना असली नामी ने बताऊंगा, पिर क्या था, मैंने अपना किसी को नामी ने बताया, और बताता भी कैसे, मैंने अपना कोई ना यम्दूद किस नाम से मेरे प्राहन को हरने के लिए आएंगे? यानि मैं मरने से रहा, यानि मैंने मिट्ट्यू को चक्मा दे दिया, यानि मैंने भगवान को भी मुर्ख मना दिया. यह देखिये महराज, यह है मुरखता की परकाश्टा. यही है वो मूर्ख जीव जिनके कारण हमारा विजय नगर मूर्खों का राज्य बन कर रहे गया और हम मूर्ख नगरी के राजगुरू दंड दीजिये निमाराज लगाए सो कुड़े और स्थापित कीजिये ऐसा अहितियाद से गुधारन जिसके पश्चात हमारे राज़े में कोई भी मूरखता का विचार करने से पहले सो बात सुचे कैसी विकत स्थिती है यह सब जीग नहीं हो रहा है किन्तु करे भी तो क्या करे आदेश भी तो हमें दिया था अब उसे वापस भी तो नहीं ले सकते हैं काश रामा कुछ करपा इसको लेकर सही कहा राज़ गुरूने महराज बिलकुल सही कहा इन सभी को दंड अवश्य मिलना चाहिए यह सभी दंड की अधिकारी है मेरे विचार से यह प्रक्रिया अधूरी रह जाएगी महराज यदि महराज के तय आदेश के अनुसार यहां पूरे के पूरे आठों मूर्ख उपस्तित ना हो तो केवल पांच मूर्खों को ही यदि दंड मिला तो ये तो आपके आदेश की अवमाना होगी बंड मिले तो पूरे आठों मुड़ाँ को मिले अन्यथा इस लंड को क्या ओचित्ये महाराज? तो बताएं ना, बताएं, कहा है शेष टीन मुर्क? प्रस्तुत कीजिए उन्हें, कीजिए मुर्कों के बीच में खड़ा भाकी के तीन मुर्क भी है महाराज जिन्हें मैं एक एक करके आपके सामने प्रस्तूत करूँगा शेश तीन मूर्खों में से एक मूर्ख मैं स्वयम हूं महाराज जी महाराज मैं ही छटा मूर्खूं जो दंड का उतना ही अधिकारी है जितना की ये लोग जो व्यक्ती राजदरबार के विशेश सलाकार जैसे जिम्मेदार पत पर रहते हुए भी मूर्खों को ढूणने जैसा मूर्ख तब उनकारे कर रहा था उससे बड़ा मूर्ख और कौन हो सकता है महाराज निसंदे छटा मूर्ख मैं ही हूँ मुझे भी दंड मिलना ही चाहिए महाराज और सात्वा मूर्ख कौन हमारे शिशे दर्णी मनी ये तुम्हें बाकी के मूर्ख लग रहे राजगु तथाचारे के शिशे तुम्हें मूर्ख लग रहे इसका आर्थ जानते हैं आप इन्हें मूर्ख कहने का मतलब है हमें मूर्ख कहना आप ही को कह रहा हूं गुरुवर सात्वे मूर्ख आप ही है आचार्य देखे महाराज ये हमें मूर्ख कह रहे हैं हमें प्रखात पंडित तथाचारे को राजगुरु कुल गुरु तथाचारे को मुर्ख कह रहा है माराजी समस्त शास्त्र वेद पुरान के कंधस्त विद्वान महापंडिन तथाचारे को मुर्ख कह रहा है ये राजगुरु जैसे गरिमा मही और उंचे पद पर विराजमान होकर भी यदि आप ऐसे मूर्खता पूर्ण कारे का समर्थन कर रहे हैं इसे रोकने या सही मार्क दर्शन दिखाने के बजाए इसे बढ़ावा दे रहे हैं सौ कोड़े लगाने जैसे गंभीर दंड का उपाय सुझा रहे हैं तो यह आपकी मूर्खता नहीं तो और क्या है आजारे पंडित रामक्रिष्णा हम जानने के लिए व्याकुल है कि आठवा मूर्ख कौन है यह यह पंडित पागल हो गया माराज संपूर्ण रूप से पागल हो गया आपको आपको मूर्ख कह रहा है महाबली समराठ कृष्ण देवराय को मूर्ख कह रहा है यह विक्षपक पंडित यह तो आप कह रहे हैं आचारे हमने हमने कब कहा अभी तो आपने महाराज को मूर मैंने नहीं कहा आचारे, मैंने तो केवल महाराज के प्रश्णों का उत्तर दिया अर्चु तो यही हुआ तुम्हारे उत्तर का कि महाराज मूर्ख है यह आप चौती बार महाराज को मूर्ख बोल रहे हैं प्रभुवर बस, मंदित रामकृष्णा में जानता हुं माहाराज कि मैं कहां ख़ड़ा हूं और किसके उनमुकूँ मैं अपने अन्नुदा अपने महाबली सम्राथ, महान शासक, श्री कृष्णदेव, राय के सम्मुकाठा आपको भले ये मेरी उद्धंड़ता लगे परन्तु मुझे पूरा विश्वास है महाराज कि महान बुद्धी जीवी शासक महाराज श्री कृष्ण देव राय उद्धंड़ता और सत्य का अंतर समझेंगे पिर भी यदि आप मुझे कोई दंड देना चाहते हो तो मुझे आपका दिया कोई भी दंड सहर्श स्विकार है महाराज परस केवल मुझे इतना बता दीजिए कि यदि किसी में बुद्धीक शमता कम है तो इसमें उस बिचारे का क्या दोश्माराज इश्वन ने तो उसे ऐसा ही बनाया है यह केवल दंड के पात रेसलिये हैं क्योंकि इनके देखने और सोचने का दृष्टी को न लग है इस बच्चे से पूछा गया कि एक और एक कितने होते हैं इसने कहा ग्याराण क्या गलत का हमाराज कि वल दिष्टी कुण का अंतर है न जहां दो अंक मिलकर हमारे लिए दो बनते हैं इसके लिए ग्यारब बन रहे हैं कि इसे पूछा गया कि सबसे शुद्ध भावना कौन सी है इसने कहा ग्रिणा इससे शुद्ध उत्तर और कोई हो सकता है क्या माराज शेश सभी भावनाओं में हमारी सोच का गणित काम करता रहता है केवल ग्रिणा ही एक ऐसी भावना है जिसमें विशुद्ध रूप से केवल और केवल हम और हमारा एहनकार होता है माराज फिर इससे पूछा गया कि हमारे राजा कौन है इसने कहा भगवान क्या ये सत्य नहीं है महाराज क्या हम सब का इस संसार का इस श्रिष्टी का हम सब का सबसे बड़ा राजा वो इश्वर नहीं है क्या राजाओं का राजा वो प्रभू परमेश्व नहीं है जिसके सब अधीन है आप मैं हम सब ये बच्चा पूरी रात पानी का बर्तन लिए अपनी मां के सिरहने खड़ा रहा है सब को इसमें इसकी मुर्खता देखी इसकी मां को भी अरंतु क्या वास्तों में तो इसकी बताओं तुम सारी रात पानी का बर्तन लिए क्यों खड़े रहे मां प्यासी ही सो गई थी अगर प्यासे हुने के कारण उनकी नीन खुलती तो वो मुझे वहां नहीं देखती तो उन्हें प्यासा ही सोना पड़ता एक संतान का अपनी मां के प्रती इतना गहरा प्रे मूर कौन है माहराज ये बच्चा या हम सब जो इसे मूर्ख कह रहे हैं ये तो इश्वर का वो अबोध अन्चे माहराज जिनके होने से उस परमपिता परमेश्वर के होने का अभास होता है ये लोग तो अबोध है माहराज हम सबसे अधिक विश्वास और सम्मान की अधिकारी हैं क्योंकि ये किसी के साथ चली नहीं कर सकते किसी को कोई हानी नहीं पहुंचा सकते इनमें इतनी बुद्धी ही नहीं है कि किसी को कोई भी खशती पहुचा सके ये काम तो हम जैसे तथा कतित बुद्धी मानों का है जो सोच समझकर जलकपट करते हैं दोखा देते हैं विश्वासगात करते इनका उपाय दंड नहीं माराज शिक्षा है मेरा आपसे नम्र अनुरोध है माराज कि इन्हें दंड देने के बजाए इन्हें शिक्षित किया जाए बस मुझे इतना ही कहना था अब माराज जो उचित समझें मुझे दंड दे सकते अध़ोत पंडित रामकृष्णा अध़ोत यह जो अतिती गण हमारे यहां पर आये हुए हैं इन्हें पूरे सम्मान के साथ बतंत्र किया जाता है और इन्हें यहां पर आने में जो पस्ट हुआ है उसके लिए हमें खेद भी है और दुख भी मंत्रीवर्ण महराज ततकाल आदेश पर पूरे राज्य में रात्री विद्या ले खुले जाएं जहां निश्रुक शिक्षा की विवस्ता की जाएं हम चाते हैं कि हमारे पूरे राज्य में अधिक से अधिक लोग शिक्षित हो प्रत्न ये हो कि कोई कोई असिक्षित न रह जाए और हमारे जो ये अतिति हैं उन्हें फेट उफार दिये जाएं और सह सम्मान इन्हें अपने गंटव्य तक पहुंचाए जाएं जी मारा पंडित रामक्रिष्णा जिस राज्य के पास आप जैसा सुल्जा हुआ विद्वान सलाकार हो वहां भला कोई मूर्टत कैसे कर सकता है आपने आज हमें एक बहुती भारी मूर्टत करने से बचा लिया और उसके लिए हम सदेव आपके आभारी रहेंगे और हमें सदेव ये भी याद रहेगा कि कोई था जिसने विजे नगर समराठ कृष्ण देव राइक को ना कहकर भी मूर्ख कह दिया था आपको ना कहते हुआ था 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 रहे हो जापको ना कहते हुआ प्रणे कृष्ण पर लुट्ट को चिए प्रणे को चाहते हुआ था तो विजल रहे हुआ था दिया था